नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे आईसीएआर एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस देखिए, आज के सेशन में आपका पहला क्वेश्चन जो बनता है वो है आपका कि कलिंग का युद्ध जो है वो कब हुआ था? कलिंग का युद्ध हुआ था ऑप्शन बी दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था कलिंग का युद्ध। कौन सी उत्तरी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? तो ऑप्शन सी साढ़े तेईस डिग्री। अगला है, भारत के रक्षा संगठन का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? ऑप्शन डी प्रेसिडेंट या कह सकते हैं राष्ट्रपति। कौन होता है? प्रेसिडेंट। अगला है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये स्थित है आपका ऑप्शन सी वॉशिंगटन। निम्न में से किसे फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन ए मिल्खा सिंह को जाना जाता है। अगला है किस उपकरण का उपयोग घूमती हुई वस्तुओं की गति ज्ञात करने में किया जाता है? तो ऑप्शन बी गायरोस्कोप। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है? तो लेंस की क्षमता का मात्रक होता है ऑप्शन बी डायोप्टर। चुंबकीय क्वांटम संख्या इलेक्ट्रॉन के खाली स्थान प्रदर्शित करती है। तो ऑप्शन सी चक्रण की दिशा को प्रदर्शित करती है। अगला है कोलाइडी विलयन को वास्तविक विलयन से अलग करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ऑप्शन ए अपोहन कहलाती है। क्या कहलाती है? अपोहन। अगला रक्त समूह या ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए कार्ल लैंडस्टीनर ने। क्वेश्चन गाइस बहुत ही सिंपल सा है। क्या कहता है क्वेश्चन? रोहित किसी खेत की फसल को 20 दिन में काट सकता है। मान लेते हैं कोई रोहि रोहित नाम का लड़का है, वो खेत की फसल को कितने दिनों में काटता है? 20 दिन में काटता है। तो देखिए फसल को 20 दिन में काटता है तो एक दिन में कितना काटेगा? तो एक दिन में जो काटेगा वो कितना काटेगा? एक बटे बीस भाग काटेगा।
ओके, और गाइस पंद्रह दिन में वह कितना काट सकेगा? आगे क्या कहता है, पंद्रह दिन में वह कितना भाग काट सकेगा? एक दिन में एक बटा बीस भाग काटता है, तो पंद्रह दिनों में कितना काट सकेगा? तो एक बटे दो इंटू फिफ्टीन मतलब पंद्रह। पाँच से काटेंगे ती पाँच पंद्रह, सॉरी पाँच तीन पंद्रह और पाँच अक्कू बीस, तो आपका कितना आ गया तीन बटा चार। Option D is right answer. अगला क्वेश्चन क्या कहता है, सत्रहवा है, अंडर रूट छः सौ छिहत्तर लिख लेते हैं, अंडर रूट छः सौ छिहत्तर प्लस तेरह प्लस जीरो पॉइंट टू फाइव का मान क्या होगा? तो अंडर रूट छः सौ छिहत्तर को बाहर निकालेंगे तो आपका कितना आ जाएगा छब्बीस, फिर ये तेरह को लिख देंगे तेरह प्लस जीरो पॉइंट टू फाइव। अब गाइस देखिए अब क्या करेंगे हम लोग, ये आपका कितना निकल आया गाइस, छब्बीस निकल आया। आगे ये गाइस ये आपका भाग है, मैंने ये प्लस लगा दिया, तो यहाँ भाग प्लस की जगह भाग डिवाइड कर लीजिएगा, तो यहाँ पर डिवाइड कर देते हैं, तो ये छब्बीस डिवाइड बाई थर्टीन और डिवाइड बाई मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो नीचे आ जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव। अब काटेंगे तेरह दूनी छब्बीस, दो बार कटा, अब पॉइंट हटाया नीचे ऊपर दो जीरो बढ़ा देंगे, पच्चीस से काटेंगे पच्चीस चक्कू सौ, और चार का मल्टीप्लाई दो में करेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। ओके, तो option B is right answer. अगला है किसी संख्या के सात बटे नौवे भाग का तिहाई भाग उनचास हो तो वह संख्या क्या होगी। मान लेते कोई संख्या x है, इसका सात बटे नौवे भाग का तिहाई भाग मतलब एक बटा तीन किसके बराबर है, उनचास के बराबर। तो हमें संख्या बतानी है, मतलब x की वैल्यू बतानी है। तो कैसे करेंगे, तो यहाँ पर सात से ये काटेंगे उनचास, सात सत्ते उनचास, सात बार हो जाएगा, तो x बराबर क्या आ जाएगा seven into nine into three, तो ये हो जाएगा तिरसठ इंटू थ्री, और तिरसठ में तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तीन तिरका नौ, तीन छः अठारह, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा एक सौ नवासी। ऑप्शन है इज राइट आंसर. अगला क्वेश्चन है कितने समय में कोई धन चार प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से तीन गुना हो जाएगा। मान लेते हैं स्टार्टिंग में कोई धन P है, मूलधन आपका P है, और वही धन चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से वो कितना गुना हो जाएगा, मतलब तीन गुना हो जाएगा, वो कितना हो गया थ्री गुना हो गया, थ्री पी हो गया, थ्री पी हो गया। ये आपका है मूलधन और ये है मिश्रधन। तो यहाँ से एस आई निकाल सकते हैं, सिंपल इंटरेस्ट, तो ए माइनस पी हो जाएगा आपका, तो मतलब थ्री पी माइनस पी, तो इस सिंपल इंटरेस्ट कितना निकल आया टू पी। कितने समय में, और देखिए यहाँ पर आर की वैल्यू आपकी कितनी है चार प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से, टाइम पूछा जा रहा है, टाइम, तो आपका साधारण ब्याज क्या होता है S I equal to S I कितना है two P, P R T upon hundred, P की वैल्यू पी है, आर की वैल्यू है कितनी है चार, टी की वैल्यू बतानी है अपान हंड्रेड और हो जाएगा।
ओके, पी से एक पी कटेगा, दो से ये चार कटेगा, दो बार जगह गया आपका। अब दो से ये दस सौ काटेंगे तो पचास, तो टी की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी? पचास, फिफ्टी। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, किसी आयत का परिमाप है अड़तालीस वर्ग मीटर और आगे क्या कहता है, लंबाई जो है चौड़ाई से दो मीटर अधिक है। अगर हम लोग चौड़ाई को एक्स मान लें तो लंबाई कितना है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, चौड़ाई से दो मीटर अधिक मतलब एक्स प्लस टू हो जाएगी। तो हमें लंबाई बतानी है। ओके, तो सबसे पहले परिमाप क्या होता है, आयत का परिमाप आपको दिया हुआ है फोर्टी एट। परिमाप क्या होता है, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई। लंबाई कितनी है एक्स प्लस टू और प्लस चौड़ाई कितनी है एक्स। ओके, तो दो से ये काटेंगे तो चौबीस बार जाएगा, चौबीस is equal to कितना हो जाएगा, एक्स, एक्स प्लस एक्स कितना होता है, टू एक्स प्लस टू ये हो जाएगा आपका। तो अब चौबीस is equal to क्या आ जाएगा, दो कॉमन ले लेंगे तो एक्स प्लस वन हो जाएगा आपका। दो से फिर काटेंगे तो बारह हो जाएगा, तो x plus one is equal to कितना हो जाएगा बारह। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बारह में से एक जाएगा तो आपका कितना आ जाएगा ग्यारह। ओके, तो एक्स की वैल्यू आपकी ग्यारह आ गई। तो हमें लंबाई बतानी है, लंबाई आपको कितनी मानी थी, एक्स, एक्स प्लस टू मानी थी, तो एक्स की वैल्यू हम लोगों ने ग्यारह निकाल ली है, तो ग्यारह प्लस टू आपका हो जाएगा मतलब तेरह metre. Option C is right answer. अगला क्वेश्चन है, दो अंकों की बड़ी से बड़ी दूसरी अभाज्य संख्या क्या होगी। देखिए अभाज्य संख्या वह होती है जो स्वयं से कटती है और एक से कटती है। तो आपको दूसरी बड़ी से बड़ी दूसरी बतानी है बड़ी संख्या अभाज्य संख्या, तो वो हो जाएगी आपकी एटी नाइन। उससे पहले क्या थी नाइन्टी सेवन। ओके, तो सबसे बड़ी आपकी नाइन्टी सेवन है अभाज्य संख्या और दूसरी सबसे बड़ी संख्या कौन सी है एट्टी नाइन मतलब नवासी। अगला क्वेश्चन है आपका, छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से एक ट्रेन चल रही है और पंद्रह सेकंड में सिग्नल को खंभे को पार कर जाती है, तो रेल की लंबाई बतानी है। देखिए चाल आपको दी हुई है छत्तीस किलोमीटर प्रति घंटा, इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे, पाँच बटे अठारह का मल्टीप्लाई, कितने का मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच बटे अठारह, तो अठारह दूनी छत्तीस और दो दूनी दो पंजे दस, तो दस मीटर प्रति सेकंड आपकी चाल आ गई ट्रेन की। और टी बराबर आपका दिया हुआ है पंद्रह सेकेंड, तो रेल की लंबाई बतानी है। तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। चाल कितनी है दस, दूरी हमें निकालनी है एल, और समय कितना है पंद्रह, पंद्रह का मल्टीप्लाई दस में करेंगे तो आपका आ जाएगा डेढ़ सौ metre. Option A is right answer. अगला सरल कीजिए, साठ का बारह प्रतिशत, साठ का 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 मतलब होता है मल्टीप्लाई, बारह प्रतिशत मतलब बारह बटे सौ और प्लस सत्तर का मतलब मल्टीप्लाई चार प्रतिशत मतलब चार बटे सौ।
देखिए एक जीरो से एक जीरो काट देंगे और अब क्या करेंगे, दो पंजे दस, पाँच बार कटा, दो छंग बारह, तो ऊपर हो जाएगा छत्तीस बटे नीचे हो जाएगा पाँच और प्लस अब देखिए यहाँ पर एक जीरो से एक जीरो काटेंगे, दो दूनी चार और दो पंजे दस, सात दूनी चौदह बटे पाँच आपका आ गया। अब एलसीएम आपका कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, ऊपर छत्तीस प्लस चौदह, ओके। अब छत्तीस में चौदह जोड़ेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, पचास, तो पचास बटे आपका कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। ये पंद्रह नहीं पाँच होगा, पाँच से ये पचास काटेंगे तो आपका कितना आ जाएगा, दस। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन क्या है आपका, राम श्याम से तीन वर्ष बड़ा है, श्याम मोहन से दो वर्ष बड़ा है, और यदि राम की आयु सत्रह वर्ष तो मोहन की आयु क्या होगी। राम की आयु हमें पता चल गई कितनी दी हुई है, सत्रह ईयर्स, मतलब सत्रह वर्ष दी हुई है। और ऊपर क्वेश्चन में क्या कहता है, राम श्याम से तीन वर्ष बड़ा है, तो श्याम की आयु क्या हो जाएगी, सत्रह में से तीन घटाएंगे तो आपकी कितनी आ जाएगी, चौदह वर्ष श्याम की आयु। और श्याम जो है मोहन से दो वर्ष बड़ा है तो मोहन की आयु कितनी हो जाएगी, क्योंकि श्याम दो वर्ष बड़ा है तो मोहन छोटे ही होगा दो वर्ष श्याम से, तो आपका कितना हो जाएगा, चौदह में से दो घटा देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, बारह वर्ष। तो मोहन की आयु बतानी तो कितनी आ गई, बारह वर्ष। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, बहुत ही सिंपल सा है। पंद्रह रेशियो उन्नीस के प्रत्येक पद में से क्या घटाया जाए कि नई संख्या तीन अनुपात चार के अनुपात में बन जाए। तो आपका संख्याएं कौन कौन सी दी हुई है, पंद्रह बटे उन्नीस दिया हुआ है, तो प्रत्येक पद में से क्या घटाएं, तो हम लोग ऊपर भी एक्स घटा देते हैं, नीचे भी एक्स घटा देते हैं। तो ये संख्या क्या किस अनुपात में बन जाती है, तीन अनुपात चार, मतलब तीन बटे चार के अनुपात में बन जाती हैं। अब क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा चार पंद्रह माइनस एक्स और ये हो जाएगा थ्री नाइन्टी माइनस एक्स। अब चार का पंद्रह में मल्टीप्लाई करेंगे तो पंद्रह चक्कू साठ minus four x is equal to उन्नीस का तीन में मल्टीप्लाई करेंगे, उन्नीस दूना अड़तीस, उन्नीस तीन सत्तावन और माइनस का थ्री एक्स। अब सॉल्व करेंगे गाइस, साठ में से सत्तावन जाएगा तो आपका थ्री हो जाएगा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, प्लस के चार एक्स में माइनस का तीन एक्स जाएगा तो आपका एक्स आ जाएगा। एक्स की वैल्यू क्या आ गई आपकी थ्री, तो ऑप्शन है इज राइट आंसर. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।